नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राहुल मेहानी। दोस्तों दोस्तों आज का हमारा विषय है बात करने का बिना लाइसेंस के हथियार रखने पे क्या-क्या कानून बनाए गए हैं। दोस्तों चलिए विषय स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग से बोलता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब लिखा होगा जिस पे आप क्लिक कर दीजिए, इससे मेरी सारी वीडियो आपको समय-समय पे मिलती रहेंगी। उसके बगल में छोटा सा घंटी बना होगा दोस्तों, उसको जरूर दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, मेरे सारी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलते रहेंगे। दोस्तों दोस्तों आइए अब मेन विषय बात करते हैं, बिना लाइसेंस के हथियार रखने में कानून क्या-क्या बन गए। दोस्तों offence and penalty under act 1959 में ये लिखा है कि जो व्यक्ति हथियार रखता है उसको लाइसेंस रखना जरूरी है। मतलब हमारे लॉ में लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति हथियार रखता है उसको लाइसेंस रखना जरूरी है। लेकिन एक कंडीशन है सिखों के साथ में, कृपान लेके जो सिख लोग घूमते हैं धर्म के लिए, उनके लिए कोई लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, लेकिन धर्म के लिए दोस्तों। और हथियार दो तरह के होते हैं, एक होते हैं चाकू, तलवार, नेपाला, ये धारदार हथियार। एक आते हैं बंदूक, जो gun वगैरह होती हैं व्हाटएवर, ठीक। तो पहले हम बात करते हैं चाकू, तलवार, ये इसमें क्या होता है दोस्तों, ऐसा हथियार जो आप पब्लिक प्लेस में, समाज में अगर आप निकाल दिया आपने कि तो दहशत का माहौल बन जाएगा। जैसे पब्लिक में आपने तलवार निकाल दी और चला दिया या किसी को डरा दिया, दहशत का माहौल बनेगा। इसमें क्या होगा, इसमें चार बटा पच्चीस लगेगा आपके ऊपर, मतलब कि इसमें लगेगा आप पे चार बटा पच्चीस, आर्म एक्ट चार बटा पच्चीस लग जाएगा इस पर। इसमें क्या होगा, आप पे तीन साल की सजा होगी, लेकिन इसमें जमानत हो जाती है दोस्तों इजीली, इसमें आसानी तरीके से जमानत दी जाती है, ठीक। धारदार हथियार में जमानत दी जाती है, इसमें चार बटा पच्चीस लगता है, इसमें मैक्सिमम तीन साल की जेल होती है दोस्तों, ठीक। दूसरी तरफ आते हैं gun की बात करते हैं दोस्तों। gun भी दो तरह से, एक है gun के साथ आप पकड़े गए, gun आपके पास थी लेकिन आपने इस्तेमाल नहीं किया, आप पकड़े गए दोस्तों, इनमें इनमें लगेगा तीन बटा पच्चीस, रखे गए gun लेकिन चलाई नहीं गई, इसमें तीन बटा पच्चीस लग गया। इसमें तीन साल से सात साल तक जेल होगी, थ्री टू सेवन ईयर आपको जेल हो जाएगी दोस्तों। लेकिन इसमें ज़मानत हो भी सकती है और नहीं भी, कोई गारंटी नहीं है। इसमें ज़मानत हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है दोस्तों। लेकिन अगर आपने बंदूक चला दी और किसी को लगने से बच गया तो दोस्तों तीन सौ सात भी आपके ऊपर लग सकता है दोस्तों। तो मैं आप लोग से यही कहना चाहूँगा, अगर हथियार रखना है तो लाइसेंस साथ रखिए दोस्तों, तो आपका परिवार भी सुरक्षित रहेगा, आप लोग भी सुरक्षित रहेंगे। थोड़ा सा हमको ये काम करना पड़ेगा दोस्तों, हमको हर नियम कानून पर अगर हम चलेंगे ना दोस्तों तो हमको कहीं भविष्य में दिक्कत नहीं आएगी। अगर हम ही गलत रहेंगे तो भविष्य में दिक्कत आएगी। बंदूक रखनी है, लाइसेंस साथ रखेंगे, कुछ चीज़ रखनी है लाइसेंस साथ रखेंगे। अगर हम नियम कानून से चलेंगे दोस्तों, हमको भविष्य में कभी दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। चलिए ये विषय मेरा समाप्त होता है और अगर कुछ बातें ना समझ में आ रही हों तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे कर सकते हैं कमेंट, मैं आपको रिप्लाई इसका करूँगा दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी। जय हिंद, जय भारत।